हिंदू धर्म में रोज़ कुछ ना कुछ त्यौहार आते रहते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे बच्चे जो नॉनवेज खाना पसंद करते हैं उनको प्रॉपर नॉनवेज नहीं मिल पाता है, फिर वो वेज खाना को बहुत ज़्यादा पसंद भी नहीं करते हैं। तो ये एक ऐसी रेसिपी है कि अगर आपका बच्चा नॉनवेज खाता है तो आप इसको जब बच्चे को खाने को देंगे तो बच्चा समझ नहीं पाएगा कि ये मम्मी ने हमें वेज दिया है खाने के लिए या फिर नॉनवेज दिया है। रेसिपी बहुत ही ईजी है। हमने पानी को सबसे पहले बॉयल होने के लिए चढ़ा दिया था, उसमें एक पाव के करीब न्यूट्रेला को हमने डाल दिया। अब इसको न्यूट्रेला को गर्म पानी में डाल करके 20 मिनट के लिए हमने छोड़ दिया था। इधर पराठा बनाने के लिए हम आटा लगा लेंगे। हमने यहाँ पर मैदा लिया है, आप चाहें तो यहाँ गेहूं के आटे में भी पराठा बना सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाला, थोड़ा सा रिफाइंड डाला, उसको अच्छे से सॉफ्ट आटा गूंद लिया। इसको भी आधे घंटे के रेस्ट के लिए रख दिया है। तब तक न्यूट्रेला अच्छे से देखिए सॉफ्ट हो चुका है। और न्यूट्रेला को जब भी आप गर्म पानी में भिगा करके रखेंगे तो इसे अच्छे से वॉश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो देखिए कई बार वॉश किया, फिर हमने हाथों से दबा दबा करके उसे अलग कर लिया और फिर मिक्सी में हमने न्यूट्रेला को ग्राइंड कर लिया है। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ग्राइंड करने के बाद जो भी डेली यूज के मसाले होते हैं, थोड़ा सा आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच नमक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और फिर यहाँ पर जो थोड़ी सी अलग चीज़ें डालनी पड़ती है वो है चिकन मसाला। देखिए यहाँ पर हमने दो से तीन चम्मच के करीब हमने डाल दिया है चिकन मसाला। इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और खाने में नॉनवेज जैसा भी लगने लगता है। थोड़ा सा कसूरी मेथी को हाथों से मसल करके इसमें डाल दिया और दो बड़े चम्मच के करीब हमने इसमें दही डाल दिया। बस ये सब डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसे रख देना है। उधर एक बड़ा कढ़ाई चढ़ा लीजिएगा या जो भी आपके पास बर्तन हो उसको चढ़ा लीजिएगा। तो दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला और उसके बाद एक चम्मच हमने घर का शुद्ध घी डाला। इससे भी फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है। तो कुछ कुछ चीज़ें बनाने में ऐसे होती हैं कि जब आप उसका यूज़ करते हैं तो उसका स्वाद बहुत ही अलग हो जाता है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाता है तो उसके बाद देखिए थोड़ा सा हमने जीरा डाल दिया। जीरा डालने के बाद हमने तीन प्याज को छोटा छोटा रफली रफली चॉप करके रखा था, उसको डाल दिया। जब प्याज अच्छे से लाल हो जाएगा तो उसके बाद तीन टमाटर और लहसुन, अदरक और लाल मिर्च को हमने एक में ही कद्दूकस कर लिया था। और फिर मतलब कद्दूकस कर लीजिए या तो उसको बहुत थोड़ा थोड़ा चॉप कर लीजिए। चॉप करने के बाद हमने उसमें डाल दिया। उसको थोड़ा सा भूनने के बाद फिर से जो घर के गरम मसाले होते हैं, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, गरम मसाला की जगह यहाँ पर हमने केवल चिकन मसाला ही यूज किया है। अब इसे अच्छे से हमने देखिए भून लेना है। भूनने के टाइम हमें थोड़ा सा इसमें पानी डालना है जिससे कि ये मसाला बहुत ही अच्छे से भून जाए। बस भूनने के बाद थोड़ा धनिया को हमने काट करके थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में रख लिया था और उसको रुक रुक करके थोड़ी थोड़ी देर में हम डालते जा रहे थे। जैसे जब हम गरम मसाला भून रहे थे उस टाइम भी थोड़ा सा धनिया डाल दिया था, इससे भी फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा बन करके उभर जाता है। देखिए तेल एकदम अलग हो गया मसाले से, तो इसका मतलब है हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से भून चुका है। इसके बाद जो हमने उधर न्यूट्रेला में जो भी मसाला डाल करके तैयार किया था उन सबको अब कढ़ाई में डाल देते हैं। डालने के बाद इसको भी दो मिनट हाई फ्लेम पर भून लेते हैं। भूनने के बाद इसमें अब थोड़ा सा पानी हमें डालना पड़ता है। एक गिलास पानी आप इसमें डाल दीजिएगा और डालने के बाद फिर इसको मिक्स कर दीजिएगा। और मिक्स करने के बाद फिर एकदम मीडियम टू स्लो फ्लेम में ढक करके इसको कम से कम 10 से 12 मिनट तक के लिए पका लेना है। जब आप इसको पका लेंगे तो ये एक मिक्स टाइप का, आपने चिकन keema मटन keema ज़रूर खाया होगा, ये एकदम वैसा ही स्वाद देता है खाने में और बिल्कुल वैसा बन करके तैयार हो जाता है। देखिए अब यहाँ पर जो भी हमने आटा तैयार किया था वो आटा भी मेरा सॉफ्ट हो चुका है। उसको जैसे रोटी बनाते हैं उसी तरीके से रोटी बना करके अब हम इसको कढ़ाई पर सेकते हैं अच्छे से। तो इसको हम थोड़ा हाथों से भी अपने फैला लेते हैं। ऐसा करने से ये रोटी और बड़ी हो जाती, पराठा और भी बड़ा साइज़ का हो जाता है। यहाँ पर कढ़ाई को उल्टा करके गरम कर लिया गया है और फिर उसके बाद जो हमने रोटी बनाया था उसको इसके ऊपर डाल करके देखिए कपड़ा लिया है हमने, कॉटन का कपड़ा, उससे उसकी मदद से दबा दबा करके इसे अच्छे से सेक लिया जाता है। ये पराठा भी इस सब्ज़ी के साथ खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस रेसिपी को हम लोग soya keema भी कहते हैं, जो खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए दोस्तों पराठा भी हमारा कितना क्रिस्पी क्रिस्पी एकदम बाहर की तरफ बन करके तैयार हो गया है। बस इसमें थोड़ा सा घी लगा दिया जाता है क्योंकि मैदे का रहता है, अगर आप चाहो तो घी लगाओ या ना लगाओ। और बस इसको बीच से कट करके इसको सर्व कर देते हैं उसी सब्जी के साथ। खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस, सुपर डिलीशियस और दूसरी बात प्रोटीन से भरपूर ये डिश था खाने में और बहुत ज़्यादा अच्छा बन करके तैयार हुआ था। जो हमारे बच्चों को जो क्रेविंग होती है हमेशा नॉनवेज खाने की, नॉनवेज खाने की, लेकिन कभी एकादशी होता है तो कभी ट्यूसडे है तो कभी सैटरडे है, तो उन सब दिन पर आप ये सब अपने बच्चों को बड़े आसानी से बना करके।